Hello, good evening everyone, welcome to all in your own channel simple learning with Ashish Gupta. आज जो टॉपिक आपके सामने आने वाला है ये बोर्ड के एग्जाम के लिहाज से, और अगर मैं बात करूं आने वाले जो दो तीन टॉपिक अपने पास है उनके अकॉर्डिंग वास्तव में बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंपॉर्टेंट से कहने का मतलब ये है कि ये आने वाले चैप्टर की दिशा तय करेगा कि हमारा चैप्टर आने वाला किस डायरेक्शन में जाने वाला है। ठीक है, कल के दिन जो हमने पढ़ा था एरिया वेक्टर, ये एरिया वेक्टर हमारे पास इस टॉपिक में काम करेगा। नेम है टॉपिक का ELECTRIC FLUX। हाँ, सारी चीजें इलेक्ट्रिक के ही चारों तरफ घूम रही है चार्ज के, तो इसका मतलब जाहिर सी बात है चार्ज का डिस्कशन तो आना ही आना है। तो ELECTRIC FLUX क्या चीज ये होने वाला है, कैसे चीज ये होगा और क्या चीज ये बताता है, इस चीज को जरा हम इस तरीके से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे आपको हवा चाहिए, आप अपने घर पे आप बैठे हैं और आपको हवा चाहिए, तो आप क्या काम करेंगे, आप घर पे आप विंडो को ओपन करेंगे। ठीक है, आपने विंडो को ओपन किया तो विंडो से जो आने वाली हवा है वो किस किस चीज के ऊपर डिपेंड कर रही है, वो किस किस चीज के ऊपर डिपेंड कर रही है, वो आंसर है दो चीज के ऊपर डिपेंड करेगी। पहला, किस चीज के ऊपर डिपेंड करेगी कि विंडो का साइज कितना है। एक है बेचारा, एक तो इतनी सी विंडो लगा के बैठ गया, कह रहा है कि यार हवा नहीं आ रही, हवा नहीं आ रही। एक ने लगा रखी इतनी बड़ी विंडो, ठीक है, वो कह रहा है कि मुझे बहुत बढ़िया हवा आ रही है। ठीक है, तो एक तो डिपेंड करेगा उसके विंडो के साइज के ऊपर कि उसका एरिया कितना है, और दूसरा एक डिपेंड करेगा कि हवा किस स्पीड से चल रही है। भाई हवा किस स्पीड से चलने का मतलब है कि हमारे पास हवा की इंटेंसिटी कितनी आ रही है निकल के। ठीक है, तो अब इस चीज को जरा मैं रिलेट करा रहा हूं ELECTRIC FLUX से। तो ELECTRIC FLUX से कहने का मतलब यहां पे क्या है, यहां पे कहने का मतलब यह है हमारे पास एक इलेक्ट्रिक फील्ड बना रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड बना रखा है, और ये मेरे पास कोई एक सरफेस है, कोई एक स्क्वायर एक सरफेस रखा है। ठीक है, उस सरफेस से मेरे को फील्ड लाइंस निकालनी है। ये पूरा का पूरा एक इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा था, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड की मैं बात कर लेता हूं ये, ठीक है, और ये मैंने इसके रास्ते में एक स्क्वायर टाइप का या रेक्टेंगल टाइप का कोई एक सरफेस मैंने रख दिया इसी डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में, ओके। तो अब ये ELECTRIC FLUX क्या बताएगा, अब ELECTRIC FLUX हमें ये बताएगा कि इसमें से कितनी number of field lines pass out होके जा सकती है। जैसे कि मकान की विंडो में से कितनी हवा पास आउट होके आ सकती है। हवा तो चारों तरफ जा रही है, लेकिन आपको कितनी मिल रही है हमें उससे मतलब है। सेम काम यहां पे हमारे पास इसमें से कितनी फील्ड लाइंस पास आउट होके जाएगी, यानी कि number of electric field lines passing through a क्लोज सरफेस, उसमें से कितनी number of electric field lines हमारे पास पास आउट होकर जाएगी। तो ये हमारे पास ELECTRIC FLUX हमारे पास बताने वाला है। अब बात आती है कि इसे रिप्रेजेंटेशन में हम किस तरीके से लाएँगे और किस तरीके से इसे हम डिनोट करेंगे। तो मुझे एक चीज बताओ, मैंने अभी आपको बताया कि इसे रिप्रेजेंट करेंगे हम फाई ई, फाई ये जो ऐसे जीरो बना के इसका पेट ऐसे काट देते हैं हम लोग, दैट इज द फाई, ठीक है। फाई सफिक्स में मैंने ई लगाया, ई का मतलब electric, ELECTRIC FLUX, phi represent करेगा फ्लक्स को, ई का मतलब होगा इलेक्ट्रिक। तो अगर इसमें बी लगा दूँगा आगे जाके आएगा वो बन जाएगा मैग्नेटिक फ्लक्स। तो ये दो चीज के ऊपर डिपेंड कर रहा है, मैंने अभी आपको बताया। फर्स्ट आपने देखा कि अगर मैं इसे एरिया को छोटा कर दूँगा तो फील्ड लाइन जाहिर सी बात है कम जाएँगी, अगर मैं इसे एरिया को और बड़ा कर दूँगा तो और ज्यादा फील्ड लाइंस हमारे पास चली जाएँगी। तो पहली चीज डिपेंड कर रहा है कि हमारे पास ये डायरेक्टली है, आ, कितना एरिया है, एरिया कितना है, जितना एरिया ज्यादा होता जाएगा उतनी फील्ड लाइन ज्यादा पास आउट होती चली जाएगी, ठीक है। दूसरा, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी कितनी है। अगर एरिया मैं सेम रखूँ तो आप देखो, अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे और बढ़ा दूँ ये, तो देखो पहले कितनी सारी कितनी फील्ड लाइन जा रही थी, अब कितनी जा रही है हमारे पास। तो इसका मतलब ये डिपेंड करता है हमारे पास किसके ऊपर, इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो अगर मैं दोनों को मैं कंबाइन करता हूँ भाई यहाँ से, तो आप देखोगे कि दोनों की दोनों प्रोडक्ट्स में आ रहे हैं, दोनों के दोनों। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड भी वेक्टर क्वांटिटी है, आपको पता है, एरिया भी वेक्टर क्वांटिटी है। तो कल आपने पढ़ा था कि दोनों के एरिया भी वेक्टर क्वांटिटी थी, दोनों का यहाँ पे कौन सा प्रोडक्ट लिया जाएगा, अब वो मेन मुद्दा है, क्योंकि दो वेक्टर क्वांटिटी का हम क्रॉस भी लेते हैं और दो वेक्टर क्वांटिटी का हम स्केलर भी लेते हैं। तो आंसर है भाई साहब, मुझे मतलब है कि हवा कितनी आ रही है, मुझे ये मतलब नहीं है कि हवा किस डायरेक्शन में आ रही है, ठीक है। मैं खिड़की के सामने मैं बैठा हूँ तो मुझे मतलब है कि हवा कितनी आ रही है, तो यानी कि अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मुझे मतलब है कि नंबर ऑफ फील्ड लाइंस निकल के कितनी आ रही है। और जब मैं एक नंबर की सिर्फ बात करता हूँ, नंबर की डायरेक्शन की नहीं, तो मुझे सिर्फ यानी कि एक स्केलर क्वांटिटी की जरूरत होती है। तो इसका मतलब जो फाई ई होगा that will be the scalar product of E into A. So that quantity, that mathematical expression will give the ELECTRIC FLUX. जहाँ पे E क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड और ए क्या है एरिया। अब जब दो डॉट प्रोडक्ट हमारे पास निकल के आती है तो हम लोग एक चीज हम जानते हैं कि अगर दो डॉट प्रोडक्ट में आई कैप और I cap that is one, J cap dot J cap that is one, K cap dot K cap that is also one, लेकिन I cap dot J cap is equal to zero, क्योंकि दोनों 90 पे हो जाते हैं। आई कैप या जितने भी हमारे पास कंडीशन को इसे हम ले I डॉट जे या जे डॉट के या फिर K dot I, that is also zero, क्योंकि ये सब 90 पे हमारे पास हो जाते हैं। क्योंकि इस एक्सप्रेशन को अगर मैं यहाँ से देखूँ phi is equal to E से, और इसे अगर मैं मैथमेटिकल टर्म में लिखूं, ये चीज आप लोग नोट करके रखना, ये हमें आगे की जरूरत जरूरत पड़ेगी, क्योंकि स्केलर प्रोडक्ट में जिस तरह वेक्टर में कल आई क्रॉस जे के हुआ था, ये इलेवन में आप लोग पढ़ के आते हैं, इसलिए स्केलर में I dot I one, J dot J one, K dot K one, और इनका 90 वाले के ऑर्थोगोनल वेक्टर जिसे हम बोलते हैं दैट इज जीरो। सो तो मैं अगर, अ, इस कंडीशन को, इसे मैं एक्सप्रेशन को और इसे ओपन करके लिखूं, तो इसका मतलब magnitude of A Magnitude of magnitude of E, magnitude of A और कोस थीटा, ठीक है। तो डायरेक्शन इसकी हमारे पास जरूरत नहीं होती क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है। सो, ये हमारे पास ELECTRIC FLUX की कंडीशन आई है। तो अब पता लगा होगा I डॉट आई वन क्यों होता है, क्योंकि उनके बीच में एंगल जीरो है तो कोस जीरो वन, ठीक है। और I डॉट जे हमारे पास कितना होता है, क्योंकि उनके बीच में एंगल 90 है, कोस 90 की वजह से वो जीरो बना देता है, ठीक है। फिलहाल इसकी यूनिट अब कितनी होगी, क्योंकि खुद वो बेसिक सा काम है, बहुत बार पूछ लिया जाता है, कहते हैं ना बूंद बूंद से सागर बढ़ता है, तो वो भी काम नहीं छोड़ना है। फ्लक्स, ELECTRIC FIELD की यूनिट क्या है हमारे पास? जी हाँ बिल्कुल सही, न्यूटन पर कूलाम। एरिया की metre square, newton metre square पर कूलाम, ये हमारे पास इसकी क्या बनी है, यूनिट बनी है। एक चीज जरा ध्यान रख लेना भाई, आगे जाके, आगे जाके इसकी एक यूनिट आपको और मिलेगी आगे जाके, वो क्या होगी उससे भी मैं आपको इसका इंट्रोड्यूस करा देता हूं। वो होगी volt per metre multiply metre square, ये बनेगा वोल्ट मीटर, वी से वोल्ट है और एम से मीटर है। तो अभी फिलहाल इसके बारे में इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसे नोट करके रखना, मुझे इसके आगे बहुत जरूरत पड़ने वाली है। एक नंबर में बहुत बार पूछता है यूनिट कि which quantity represents the unit volt metre, तो वोल्ट मीटर कौन रिप्रेजेंट करता है, that is the ELECTRIC FLUX। ये इसकी सिंपल एसआई सिस्टम में यूनिट है, जो कि मैंने न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम लिखी है, और ये भी, लेकिन ये वोल्ट सिस्टम के थ्रू मैंने लिया है वोल्ट की टर्म में। सो, आपके लिए एक तो होमवर्क ऐसे ही बनता है भाई साहब, इसका डायमेंशनल फॉर्मूला आप लोगों को निकालना है, कितना आता है, कितना आता है न्यूटन पर कूलम मीटर स्क्वायर से, ये आपको मुझे सोल्व करके भेजना है कि इसका डायमेंशनल फॉर्मूला कितना आएगा, ठीक है। पहली चीज तो ये, ओके, तो ये तो था बेसिक इंट्रोडक्शन ELECTRIC FLUX क्या है। तो ELECTRIC FLUX आपने जाना कि हमारे पास एक, अ, सरफेस में से कितनी फील्ड लाइंस निकल के हमारे पास जा रही हैं, नंबर ऑफ फील्ड लाइंस, ये उसके बारे में बताता है। दो चीज पे डिपेंडेंट है, एक एरिया पे, एक ELECTRIC FIELD पे, उनका स्केलर प्रोडक्ट है। तो यानी कि ये कैसी क्वांटिटी हमारे पास बनी, that is a scalar quantity, ठीक है ना, ये स्केलर क्वांटिटी बनी और ये हमारे पास इसका मैग्नीट्यूड। अब, अब अगर ये एरिया मैं बहुत छोटा सा ले लूं, बहुत छोटा सा ले लूं, तो जाहिर सी बात है फ्लक्स भी बहुत छोटा हो जाएगा। तो मैं इस, अ, फ्लक्स को मैं इस तरह भी लिख सकता हूं भाई, ध्यान रखना, d phi is equal to E dot D, यानी कि मैंने जो एरिया लिया है बहुत छोटा सा ले लिया है, तो जब छोटा सा मैं एरिया लूंगा तो मैं इस एक्सप्रेशन को मैं ऐसा लिख दूंगा E D A cos theta. किसी किसी बुक में वो डायरेक्टली छोटे एरिया की बात करते हैं, ओके। कंप्लीट एरिया अगर मेरे पास नोन है तो मैं एरिया लूंगा, मैं छोटे एरिया को क्यों लूंगा, ओके। तो ये हमारे पास कंडीशन है ELECTRIC FLUX की। अब ELECTRIC FLUX के ऊपर चलो कुछ काम कर लेते हैं, फाइंड आउट कर लेते हैं कैसे कैसे इसे हम फाइंड आउट करेंगे और कैसे कैसे इसकी डायरेक्शन हमारे पास होगी। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल के तौर पे इसे एक एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं कि किस किस सरफेस से कितना ELECTRIC FIELD हम लोग निकाल सकते हैं, सॉरी ELECTRIC FLUX निकाल सकते हैं। सबसे पहले एक एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन अपने पास आता है, जो कि क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर है, ध्यान रखना इसमें एरिया की डायरेक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी, और एरिया आपने, आप लोगों ने पढ़ा था कि किस तरह डायरेक्शन लेनी है, परपेंडिकुलर अपने को लेनी है। ओके, कह रहा है कंसीडर ए यूनिफॉर्म, ये है क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 ये बोल रहा है consider a uniform ELECTRIC FIELD E three into ten to the power three I cap, three into ten to the power three newton per coulomb, ये आई कैप में है। आई कैप का मतलब बोलो जल्दी, हाँ बिल्कुल सही, यानी कि एक्स डायरेक्शन में ELECTRIC FIELD है, वाई में जीरो है, जेड में जीरो है, इसका मतलब ये किसमें है, ओनली एक्स में है। और अगर केवल एक्स में दिया है तो वाई में जीरो और जेड में जीरो, मुझे नहीं पता कितना वहां पे गिवन नहीं है। So what is the flux of the field through a square of 10 centimeter on a side whose plane is parallel to the YZ plane? भाई साहब अब सुन लो जरा इस चीज को, हमारे पास एक स्क्वायर है ये, ठीक है, इस स्क्वायर का जो प्लेन है वो पैरेलल है वाई जेड प्लेन के, ये एक्स, ये वाई और ये जेड, ध्यान से रखना, ये वाई और ये जेड, ठीक है। इसका प्लेन कौन सा होगा, ध्यान रखना अब इस चीज को, यानी कि वाई जेड प्लेन कौन सा हुआ, ये हुआ आपका वाई जेड प्लेन। तो इसका एरिया किधर गया, गौर से देखो एरिया की डायरेक्शन किधर है, एरिया की डायरेक्शन हमारे पास किधर गई निकल के। अगर मैं इसे ऐसा रखता हूं तो ये कौन सा प्लेन हुआ, ये देखो ये कौन सा प्लेन हुआ, एक्स वाई प्लेन। अगर मैं इसे ऐसा रखता हूं तो कौन सा हुआ, वाई जेड प्लेन। तो इसने बोला है कि हमारे पास ये वाई जेड प्लेन में रखा है, ठीक है, parallel to Y Z plane. तो इसका एरिया किधर गया, एरिया की डायरेक्शन किधर है, एक्स तरफ, एक्स डायरेक्शन में, बिल्कुल सही। तो ये अब हमें हेल्प करेगा। तो स्क्वायर की जो साइड है वो साइड है हमारे पास 10 सेंटीमीटर। फिगर ड्रॉ करके आपको मैं दिखा देता हूं। ये हमारे पास एक स्क्वायर है और ये ELECTRIC FIELD है ऐसे। अगर कोई हमारे पास, ये यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD हमारे पास है, that is in direction of X axis, ठीक है। ओ, तो इसका एरिया भी अब किधर की साइड हमारे पास होने वाला है, अगर मैं एरिया भी बनाऊं that is perpendicular to this, इस तरफ हमारे पास इसका एरिया हमारे पास रहने वाला है। एरिया भी हमारे पास, एरिया वेक्टर भी इधर होगा और हमारे पास ELECTRIC FIELD भी किधर है, इस डायरेक्शन में है। तो क्या आप मुझे बताएंगे क्या आप इसकी हेल्प से, इस सरफेस की हेल्प से आप ELECTRIC FLUX आप बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं। फाई ई कितना होता है, फाई ई होता है ई डॉट ए, और ई डॉट ए का मतलब होता है magnitude of E, magnitude of A और आपका कोस थीटा। सो मुझे एक चीज बताओ, ई इसका अगर मैं स्क्वायर का पहले मैं एरिया लिखूं, पहले एरिया बताऊं मुझे कितना होगा, दैट इज ए स्क्वायर और direction I cap. A square का मतलब 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, अ, 10 सेंटीमीटर है, इसे आप मीटर में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसका स्क्वायर आप करेंगे, that will be ten raise power कितना, minus two metre square I cap, ठीक है, अ, आई कैप मीटर स्क्वायर। ये हमारे पास क्या आया है, एरिया निकल के आया। तो वैल्यू रखते हैं जरा इसके मैग्नीट्यूड के साथ हम इसकी वैल्यू रखते हैं, कितना हमारे पास ये आएगा। तो एक बार जरा देखें, ये हमारे पास ELECTRIC FIELD, ये हमारे पास एरिया, इनकी जो कंडीशंस हमारे पास गिवन की हुई है। सो ELECTRIC FIELD का मैग्नीट्यूड यहाँ पे कितना है जी, three into ten to the power three.
एरिया का मैग्नीट्यूड कितना है जी? Ten to the power minus two. Angle कितना है दोनों के बीच में? कोस जीरो। तो कितना हुआ? Three into ten to the power one, it's means thirty newton metre square per coulomb. That's the flux through the square. ये इस फेस से हमारे पास हमने इसे फ्लक्स को निकाल लिया है। ओके, अब दूसरी चीज एक इसमें एक पार्ट और पूछा है हमारे पास, वो पार्ट क्या पूछा है? अगर इस, अ, सरफेस को, अगर जो हमारे पास ये एरिया था, जो हमारे पास ये स्क्वायर का सरफेस था, इसका एरिया हमारे पास, अ, सिक्सटी डिग्री एंगल पे ऐसे रोटेट हो रहा है इस तरीके से। इलेक्ट्रिक फील्ड अभी भी किधर है? उधर है। अब एरिया किस तरह रोटेट हो रहा है? सिक्सटी डिग्री पे रोटेट हो रहा है। तब हमारे पास ये आपका होमवर्क है, अगर थीटा सिक्सटी डिग्री पे हो जाए तब हमारे पास ELECTRIC FLUX कितना निकल के आएगा आपको बताना है। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेम है, एरिया की वैल्यू सेम है, बस एंगल कितना रोटेट कर दिया सिक्सटी डिग्री ऐसे, यानी कि कंडीशन ऐसे बन गई है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, एरिया ऐसे हमारे पास जा रहा है ऊपर की ओर, इनके बीच में एंगल सिक्सटी है, then find out the ELECTRIC FLUX। ये आपका काम है। ओके, ये सबसे बेसिक एक कंडीशंस थी जो आपको सोल्व करना था। अब, अब ये आई आप देखते हो, I dot I भी हमारे पास वन हो जाता है, तो आप लिखना चाहो उस टर्म में भी लिख सकते हो या इस टर्म में भी सोल्व कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है। एक क्वेश्चन से और समझते हैं, एक क्वेश्चन से और समझते हैं। जैसे कि, जैसे कि हमारे पास ये तो एक सिंपल एक टू डी था, अगर मैं क्यूब लूं, अगर मैं क्यूब लूं, क्यूब की कुछ कंडीशन मैं लेता हूं। ये क्यूब है मेरे पास, this is the simple cube, this is x axis, this is y axis and, uh, this is our z x. Z को हम एक काम करते हैं, हम इसे थोड़ा सा इस तरीके से हम बना लेते हैं कि ये क्यूब ऐसे रखा है। Okay, that is our Y, that is our Z, इसके साइड है ए। क्वेश्चन में क्या गिवन है आपके लिए? क्वेश्चन में गिवन है ये इसके छह सरफेस है, वन टू थ्री फोर, सामने वाला फाइव, अंदर वाला सिक्स। क्वेश्चन में बोला है कि find out the ELECTRIC FIELD, पहले क्वेश्चन में ध्यान रखना, through the single single faces, यानी कि जितने भी सब सरफेसेस हैं उनसे आपको सो ELECTRIC FLUX आपको फाइंड आउट करना है, नॉट इलेक्ट्रिक फील्ड। कंडीशन क्या गिवन है? ELECTRIC FLUX, ELECTRIC FIELD आपके पास सिर्फ एक्स डायरेक्शन में है और वो कितना है, वो है ई नोट न्यूटन पर कूलम, वो इतनी वैल्यू आपके पास गिवन है। तो कह रहा है कि सब सरफेसेस से पहले आप फ्लक्स बताओ ए टू जेड जितने भी सरफेस है। तो हम लोग निकाल लेते हैं भाई। सबसे पहले फर्स्ट सरफेस, ये वाला पहला सरफेस है हमारे पास जो कि आपको सामने से आपको दिखाई दे रहा है। ये आप, आप अगर बात करें तो हमारे पास, अ, किसी भी एक को आप नंबरिंग आप कर लें, वो आपकी इच्छा है, आप अपने अकॉर्डिंग आप नंबरिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी एक सरफेस हम लोग ले लेते हैं, मैं पहले नीचे वाला मैं सरफेस ले लेता हूँ। ध्यान रहे इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ एक्स डायरेक्शन में है, वाई डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है जी, जीरो। जेड डायरेक्शन में भी इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है जी, जीरो, ठीक है, तो ध्यान रहे। ओके, तो सबसे पहले हम फर्स्ट सरफेस पे हम बात कर लेते हैं। ये आपके पास सबसे पहले वाला आपका सरफेस रखा है, यानी कि अगर ये क्यूब है ये क्यूब है, तो ये सरफेस को मैं इसे फर्स्ट बोल रहा हूं, इसके पीछे वाले को मैं टू बोल रहा हूं। मैं नंबरिंग आप अपने अकॉर्डिंग आप कर लेना, मैं इसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता देता हूं। ये, ये सरफेस वन, इसके पीछे टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। यानी कि हमारे पास जो थ्री और फोर है वे तो एक्स डायरेक्शन में है, वन और टू आपके जेड डायरेक्शन में है और फाइव और सिक्स आपके ऊपर की तरफ है, ऊपर नीचे की तरफ। तो सबसे पहले electric field at first, uh, electric flux due to first surface कितना होगा जी? E dot A, E A cos, हाँ जी एंगल बताएं जरा कितना होगा। ई ए इलेक्ट्रिक फील्ड, अ, ध्यान रहे, इलेक्ट्रिक फील्ड जब मैं बात कर रहा हूं, इलेक्ट्रिक फील्ड तो मेरे पास एक्स डायरेक्शन में है, केवल एक्स डायरेक्शन में है, ठीक है। तो मैं इस वाले फर्स्ट सरफेस की बात कर रहा हूं, इसका एरिया किधर है? इधर। इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है? वहां पे। एंगल कितना है? 90, तो कोस 90 दैट विल बी कितना? 0। सिमिलरली फाइव ड्यू टू सेकंड भी कितना हो जाएगा? 0, क्योंकि वो भी किधर है? इधर, तो इसका एरिया इधर, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, एंगल 90 की वजह से 0। Okay, phi due to third surface, third कौन सा है? ये वाला मैंने माना है। थर्ड इसका एरिया किधर है? इधर, इसी डायरेक्शन में, एक्स वाली डायरेक्शन में ही। ओके, तो जरा एक बार चेक करते हैं इससे कितना होगा। E dot A, E A cos 0, ठीक है, ये मैग्नीट्यूड में लिखा है तो आप मैग्नीट्यूड लगा के आप लिख सकते हैं। तो ई इलेक्ट्रिक फील्ड कितना था? ई नोट एरिया, अगर साइड इसका ए है तो एरिया कितना होगा? ए स्क्वायर, यानी कितना आया? ए स्क्वायर ई नोट। ये हमारे पास फाइव ड्यू टू थर्ड। अब बात करते हैं इस सरफेस से, इसका फोर्थ सरफेस। भाई साहब इसका एरिया किधर है? इधर। इलेक्ट्रिक फील्ड अभी भी किधर जा रहा है? उधर की साइड जा रहा है। तो दोनों के बीच में एरिया इधर, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, एंगल कितना हुआ? 180। वेरी गुड। अगर एंगल 180 हमारे पास हुआ है तो फाइव ड्यू टू फोर कितना होगा अब? E dot A is equal to E A cos 180। Cos 180 कितना होता है? माइनस वन, तो माइनस ई की वैल्यू कितनी है? ई नोट, ए कितना? ए स्क्वायर, तो कितना हुआ? ए स्क्वायर ई नोट, यानी कि जस्ट इसके अपोजिट। दोबारा समझ लें इसे, ये सरफेस का एरिया किधर है? मैंने बताया थ्री डी में हमेशा आउटवर्ड लेते हैं, तो इधर एरिया है। ओके, इसका हमारे पास, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है? अभी भी उधर की ओर है, सारा एक्स डायरेक्शन में। तो ई और ए में एंगल कितना आया हमारे पास? 180। तो similarly phi due to fifth surface, पांचवा सरफेस हमारे पास कौन सा है? ऊपर वाला, एरिया ऊपर, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, एंगल 90 कितना आएगा? 0। Phi due to six surface, ये भी कितना आएगा? 0। तो ये हमने सबसे सिंगल सिंगल सरफेस से हमने निकाल लिए, सिंगल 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 फेसेस से हमने निकाल लिए जितने भी फेसेस हमारे पास थे। अब बात करते हैं फाई टोटल, टोटल फ्लक्स कितना होगा, टोटल फ्लक्स कितना होगा। भाई साहब छह सरफेसेस है, सबको ऐड कर दो, zero plus zero plus minus zero zero, total कितना हुआ? दैट इज 0 कितना? Newton metre square per coulomb. ये आपका टोटल फ्लक्स होगा थ्रू द क्यूब। क्यों होगा?
क्योंकि जितनी फील्ड लाइन से क्लोज सरफेस में एंटर की है उतनी ही बाहर निकली है, ध्यान रहे इस चीज का। तो इस वजह से हमारे पास अंदर हमें कुछ भी नहीं मिला, फ्लक्स जितनी आई थी उतनी ही चले गई, क्या लेके आया था बेटा क्या लेके जाएगा, वो वाली बात है। ओके, तो ये एक, एक आपका एग्जाम्पल था जिससे आप इसे आराम से आप समझ सकते हैं। लेकिन अब इसमें मैं थोड़ा सा ट्विस्ट डालता हूँ क्वेश्चन में। ट्विस्ट क्या है, जरा उस ट्विस्ट को आप लोग समझना। आप अगर, अगर यही क्वेश्चन में, इसी क्वेश्चन में इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्मली ना होके ऐसे हो जाए, कुछ ऐसे हो जाए, E naught X newton per coulomb, और एक्स क्या है, एक्स है डिस्टेंस, कहां से कहां तक की डिस्टेंस है जी एक्स, सेंटर से इस सरफेस की। तो अगर ये मैं पहला सरफेस की मैं बात करूं, इस वाले की, अगर मैं इस सरफेस की बात करूं जो कि हमने फोर सरफेस माना हुआ था, तो चौथा सरफेस यहां से अगर ए डिस्टेंस पे रहेगा तो जो मैंने थर्ड माना हुआ था ये कितने डिस्टेंस पे रहेगा, टोटल टू ए डिस्टेंस पे रहेगा। ठीक है, तो एक्स की वैल्यू अब मेरे पास वेरी होंगी, ध्यान रखना कि लेकिन किस सरफेस के लिए वेरी होगी। जैसे कि अगर ये मेरे पास, अ, एक क्यूब है फॉर एन एग्जांपल, और ये यहाँ पे मेरे पास ओरिजिन है, तो ओरिजिन से अगर ये मेरे पास यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस एक्स है तो एक्स कितने के इक्वल ए गिवन है, तो ये डिस्टेंस यहाँ तक का कितना होगा, ए साइड ओवर एड होके इस वाले के लिए कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। ओके, तो जरा एक बार चेक करते हैं अब इलेक्ट्रिक फील्ड पे कितना फर्क पड़ेगा। जब क्या था, जब कोई इलेक्ट्रिक फील्ड वेरिएशन के साथ नहीं था, वो यूनिफॉर्म था। ओके, अब चेक करते हैं। Phi due to first, first surface मेरा कौन सा था, फ्रंट वाला, E dot A, E A cos 90, कोई इफेक्ट नहीं, जीरो। फाइव सेकेंड उसके अपोजिट वाला, यानी कि फाइव फर्स्ट मेरे पास कौन सा था ये, फाइव सेकंड कौन सा है ये, फाइव फर्स्ट पे कोई इफेक्ट पड़ा क्या, नहीं पड़ा, क्योंकि एंगल कितना है 90। सेकंड पे कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या, नहीं पड़ेगा, क्योंकि एंगल कितना है 90। थर्ड पे, थर्ड वाला सरफेस ये ई ए, अब इस पे जरा गौर करना भाई साहब, एंगल कितना है, इसका एरिया किधर जाएगा जी, एरिया इसका इधर रहेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड भी किधर है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी हमारे पास इधर है। अभी भी डायरेक्शन तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वही है, ठीक है ना, तो ए भी इधर, ए भी इधर, एंगल तो कितना हो गया जीरो। पर इस टाइम अब ध्यान रखना जरा इस चीज में, मैं यहां पे डाटा में मैं चेंज कर रहा हूं, इसमें डाटा में, तो ये ई कितना होगा अब इस बार, E naught X multiply A, A कितना एरिया, ए स्क्वायर, एक्स कितना गिवन है, यहां से यहां तक का एक्स कितना होगा इस सरफेस के लिए, दैट इज टू ए, यानी कि two A E naught A square कितना बना, two E naught A cube, that is phi due to third surface. अब निकालते हैं phi due to fourth surface, इस वाले की हेल्प से, जो फोर्थ सरफेस है। इसका एरिया किधर है जी? इसका एरिया इधर है। इलेक्ट्रिक फील्ड अभी भी किधर है? उधर है। एंगल 180 है। तो अगर मैं लिखूंगा E A cos 180, cos 180 कितना हो जाएगा? माइनस, तो माइनस ई ए माइनस ई कितना हमारे पास रहेगा? ई कितना रहेगा? अब ई के लिए ई नोट एक्स, यहाँ पे एक्स कितना है? ए, यानी कि E naught A area A square, that is minus E naught A cube. Okay, that is due to four surface. पांचवें और छठे से वही जीरो होना है आपके पास, क्योंकि एंगल वहां पे कितना हो जाएगा आपका 90 हो जाएगा। तो ये आपके पास फ्लक्स में चेंजेस आएगा ड्यू टू ईच फेसेस। तो टोटल अब फ्लक्स कितना हो जाएगा? क्या अब टोटल जीरो हो जाएगा? नहीं होगा अब टोटल जीरो। क्यों? क्योंकि हमारे पास अब इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म नहीं रहा, वो वे-, हमारे पास डिस्टेंस के साथ वो वेरी कर रहा है। तो इसलिए अब वो कितना हो जाएगा? Zero plus zero plus two E naught A cube minus E naught A cube plus zero plus zero कितना बचेगा? That is E naught A cube. That's the total flux. Okay, it's all about the ELECTRIC FLUX. आपके लिए आज होमवर्क है, आपको करना क्या है, करना क्या है, आपके सामने एनसीईआरटी के सिर्फ दो एग्जाम्पल मैं करने के लिए आपको मैं दे रहा हूं। एग्जाम्पल नंबर 11, एग्जाम्पल नंबर 11 का आपको सिर्फ ए पार्ट करना है, अभी आपको बी पार्ट नहीं करना है। ओके, और, अ, एग्जाम्पल नंबर 12, एग्जाम्पल नंबर 12 में भी आपको इसके ए, बी और सी आपको पार्ट करने हैं, ना कि डी पार्ट अभी करना है, क्योंकि डी पार्ट के लिए आगे, आगे काम आएगा। ओके, तो ये आपको दोनों के दोनों आपको क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं, एग्जाम्पल 11 और एग्जाम्पल 12। एग्जाम्पल 11 का केवल आप ए पार्ट आप अटेम्प्ट करेंगे, एग्जाम्पल 11 ओनली ए पार्ट, बी नहीं करना है, ठीक है। और एग्जाम्पल 12 का आप ए पार्ट, बी पार्ट और सी करेंगे, डी नहीं करना है। क्लियर? तो आज हम इतने ही रखते हैं। कल एक साइंटिस्ट और मैदान में कूदने वाले हैं भाई साहब, जो इस इलेक्ट्रिक फ्लक्स की छुट्टी करेंगे इतने बड़े फॉर्मूले की। वो बहुत लड्डू सा काम लेके आएंगे। हाँ जी, वही बहुत प्यारा सा लड्डू जिसे आप खाएंगे और मजे करेंगे। ओके, मिलते हैं कल। आप लोग अपना ध्यान रखिए, घर परिवार में सबका ध्यान रखिए, साफ सफाई रखिए। Thank you, thank you very much.